अपने 50 साल के फिल्मी करियर में Amitabh Bachchan सारे फिल्म लवर्स को अनगिनत बढ़िया फिल्म उपहार दिए हैं, लेकिन उनके करियर में ऐसे बहुत से रद्द फिल्म है या रिजेक्ट मूवी है जिसका काम लगभग संपूर्ण हो गया था और कुछ ना कुछ वजह से वो फिल्म अटक गई। अगर वो फिल्म समय पे रिलीज करती तो वो सारे फिल्में उनके करियर के यादगार फिल्मों में से होती और दर्शक भी उस फिल्म के आनंद बखूबी उठाते। ऐसे एक फिल्म था जो 1984 में रद्द हो गया। वो फिल्म का नाम था ख़बरदार, जिसके निर्देशक थे टी रामा राव और जिसके निर्माता थे पूर्णचंद्र राव। Amitabh Bachchan और कमल हसन अभिनीत फिल्म ख़बरदार मर्सी किलिंग या euthanasia के जैसे एक विवादित विषय पर आधारित थी। euthanasia इसका मतलब होता है कि कोई मरीज अगर अपने बीमारी से बहुत दर्द महसूस करता है और उसका ठीक होने का कोई उम्मीद नहीं होता है तो डॉक्टर उसके इजाजत से उसे एक पेनलेस डेथ या बिना दर्द के मृत्यु दान करके उन्हें पेन से रिलीज करते हैं। ऐसे ही एक विषय पे यह ख़बरदार फिल्म आधारित थी। इस फिल्म में Amitabh Bachchan एक डॉक्टर के किरदार निभाए थे और कमल हसन एक मरीज के भूमिका में अभिनय किए थे। इस फिल्म के निर्माण जब शुरू हुआ था उस समय देश के अधिकतर लोगों को यह मालूम ही नहीं था कि euthanasia ये चीज क्या है, ये मैटर क्या है, ये सब्जेक्ट क्या है। फिल्म ख़बरदार के दूसरे कलाकार थे जयाप्रदा और श्रीदेवी और इस फिल्म के संगीतकार थे बप्पी लहिरी जी। इस फिल्म के पहले भी सन 1972 में Amitabh Bachchan ने ऋषिकेश मुखर्जी निर्देशित आनंद फिल्म में एक संवेदनशील डॉक्टर के भूमिका निभाए थे। आनंद फिल्म में Amitabh Bachchan का निभाया हुआ किरदार का नाम था डॉक्टर भास्कर बनर्जी। ख़बरदार फिल्म के क्लाइमेक्स को लेके Amitabh Bachchan को आपत्ति था। Amitabh Bachchan को यह महसूस हुआ था कि इस फिल्म के क्लाइमैक्स में थोड़ी गड़बड़ी है। इस फिल्म का क्लाइमैक्स कुछ इस तरह से था कि Amitabh Bachchan के हाथों कमल हसन का मौत हो रहा है। Amitabh Bachchan को लगा कि ये जगह या ये दृश्य देखने का बाद दर्शक उन्हें गलत समझेंगे और उनका आलोचना करेंगे, उनका क्रिटिसाइज होगा।
इसलिए वो इस फिल्म के क्लाइमेक्स में थोड़ा बदलाव लाने को बोले थे। 1983 में कुली फिल्म में अमिताभ बच्चन का जो एक्सीडेंट हुआ, उस हादसे के बाद अमिताभ जो इंज्योर्ड हो गए, उसके बाद ये फिल्म का काम रुक गया। अस्पताल से लौटने के बाद अमिताभ बच्चन अपने सारे इनकम्प्लीट फिल्म को पूरे तो किए, लेकिन इस फिल्म ख़बरदार के प्रोजेक्ट उनके निर्माता निर्देशक आगे बढ़ाने को और तैयार नहीं थे और अमिताभ बच्चन को भी ये फिल्म ठीक नहीं लग रहा था। इस फिल्म के निर्माताओं के जहन में ये आया था कि euthanasia जैसे एक विवादित विषय पर आधारित इस फिल्म को दर्शक इसको सराहना नहीं करेंगे, इसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। इसके अलावा भी इस फिल्म के कहानी कुछ हद तक 1972 में रिलीज हुआ फिल्म आनंद से मिलता जुलता था। यही सब कारण के वजह से 16 रील कंप्लीट हो जाने के बाद भी 1984 में ये फिल्म ख़बरदार के निर्माता इस प्रोजेक्ट को रद्द कर दिए। इस फिल्म के बारे में 1986 में दिया हुआ एक इंटरव्यू में कमल हसन बताए थे कि इस फिल्म के लिए उनका जो काम था वो सारे काम एक 25 दिन के शेड्यूल में, एक 25 डेज के शेड्यूल में वो लगभग कंप्लीट कर दिए थे। और इस फिल्म के लिए उनका जो मेहनताना है, जो रेमुनरेशन उनको मिलने वाला था, उसके आधा उन्हें मिल भी चुका था। लेकिन उसके बाद ही ये फिल्म के पूरे यूनिट को लगा कि इस फिल्म का जो सब्जेक्ट है वो दर्शकों से हजम नहीं होगा, इसलिए एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के माध्यम से सभी ने इस प्रोजेक्ट का काम रद्द करने का सिद्धांत ले लिए। सन 1990 में इस फिल्म के निर्माता निर्देशक इस फिल्म का काम फिर से शुरू करने के लिए कमल हसन और अमिताभ बच्चन दोनों को रिक्वेस्ट किए, लेकिन कमल हसन और इस प्रोजेक्ट को लेके इंटरेस्टेड नहीं थे। आखिरी रास्ता फिल्म के निर्देशक के भाग्यराज के बयान के अनुसार अमिताभ बच्चन को लगा था कि अगर ये फिल्म रिलीज करती है तो उनसे ज्यादा कमल हसन के काम को प्रशंसा मिलेगी, कमल हसन को काम को ज्यादा सराहना किया जाएगा, कमल हसन ज्यादा प्राइज्ड होंगे, इसलिए अमिताभ बच्चन और नहीं चाहते थे कि इस फिल्म का काम और आगे बढ़े। लेकिन इसके बाद उन समय अमिताभ बच्चन ने एक बड़प्पन दिखाए थे। फिल्म ख़बरदार के प्रोड्यूसर थे पूर्णचंद्र राव। इस फिल्म में काम करने के समय जो इन्वेस्ट हुआ था, जो खर्चा हुआ था, ये फिल्म का काम बीच में रुक जाने के कारण प्रोड्यूसर का जो जितना नुकसान हुआ था उसका भरपाई करने के लिए 1986 में पूर्णचंद्र राव प्रायोजित एक दूसरा फिल्म आखिरी रास्ता में Amitabh Bachchan free of cost काम कर दिए। इसके लिए वो कोई मेहनताना नहीं लिए थे। आखिरी रास्ता में अमिताभ बच्चन डबल रोल में नजर आए थे और फिल्म सुपरहिट थी। सबसे मजेदार बात तो यह है कि सन 1978 में ऋषि कपूर और संजीव कुमार को कष्ट करके निर्देशक S Ramanathan same title Khabardar नाम से एक फिल्म का काम शुरू किए थे जो रिजेक्ट हो गई थी। अमिताभ बच्चन और कमल हसन इसके बाद में 1985 में गिरफ्तार नाम के एक दूसरे फिल्म पे दर्शकों के सामने नजर आए। ख़बरदार फिल्म के निर्देशक थे टी रामा राव, जो कि अमिताभ बच्चन को लेके अंधा कानून और इनकलाब जैसे दो सफल फिल्म का निर्माण किए थे। फिल्म आलोचकों के हिसाब से अगर ये फिल्म का क्लाइमेक्स कैसे भी करके कंप्लीट कर लिया जाता है तो ये फिल्म ख़बरदार का रिलीज करना आज भी संभव है। ख़बरदार आज भी रिलीज कर, कर सकता है अगर इस फिल्म का अंतिम दृश्य क्लाइमैक्स का शूटिंग ठीक ठाक हो जाए तो।